हेलो प्यारे बच्चों, आज हम देखने वाले हैं सांद्रता, कोटि और अर्ध आयु काल में क्या संबंध होता है। ठीक है, तो मान लीजिए एक अभिक्रिया है एनथ कोटि की और उसकी सांद्रता है सी वन, ठीक है, सी वन सांद्रता है, और जब इसकी सांद्रता सी वन है तो उसका अर्ध आयु काल मान लीजिए होता है टी वन। ठीक है, अब इसकी सांद्रता हम चेंज कर दें, अगर सांद्रता मान लीजिए सी टू कर दें तब इसका जो अर्ध आयु काल वो होता है टी टू होता है माना। ठीक है, तो हम अभिक्रिया की कोटि ज्ञात करनी है। तो कोटि ज्ञात करने का सूत्र होता है T one upon T two equal to C one upon C two की पावर वन माइनस एन। ये सूत्र याद कर लीजिए आप। ठीक है, इसकी हेल्प से हम सारे सवाल करेंगे अभी। देखो क्वेश्चन कैसे आते हैं, क्वेश्चन देखते हैं बेटा, पेपर में क्वेश्चन कैसे आते हैं। पेपर में क्वेश्चन आते हैं जैसे एक साइड लिखा होगा सांद्रता, जो अभिक्रिया की सांद्रता है वो लिखी होगी, और अर्ध आयु काल लिखा होगा। ठीक है, सांद्रता मोल प्रति लीटर में होती है, इन मोल प्रति लीटर, ठीक है बेटा, मोल प्रति लीटर में लिखी हुई होगी। फिलहाल ये लिखना कोई ज़रूरी नहीं है। देखो फर्स्ट एक्सपेरिमेंट में क्या होता है, हाँ, जो अभिक्रिया होती है इसकी सांद्रता होती है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, ठीक है, तब जो इसका अर्ध आयु काल आता है वो आता है दो सेकेंड। ठीक है, और जब हमने सांद्रता इसकी कर दी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, तब इसका जो अर्ध आयु काल आया वो दो सेकंड ही आया है। तो इस अभिक्रिया की कोटि ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन ये है, इस अभिक्रिया की कोटि ज्ञात कीजिए बेटा, कोटि हमें बतानी है। समझ में आया क्वेश्चन? एक अभिक्रिया है जिसकी सांद्रता पहले ज़ीरो पॉइंट वन रखी जाती है अभिकारक की सांद्रता, तो इसका अर्ध आयु काल दो सेकंड आता है, लेकिन फिर इसकी जो सांद्रता है वो बढ़ा दी जाती है, ज़ीरो पॉइंट टू कर दी जाती है, तो भी इसका अर्ध आयु काल इतना ही आता है। तो इस अभिक्रिया की कोटि ताने की अभिक्रिया कौन सी कोटि की होगी, तो देखते हैं बेटा उसका सोल्यूशन हम कैसे करेंगे। ठीक है, तो देखो हम जानते हैं formula T one upon T two equal to C one upon C two की पावर वन माइनस एन होता है, होता नहीं होता है बेटा? ठीक है, तो यहाँ पर टी वन की जगह पे क्या है दो सेकेंड, टी टू की जगह पे क्या है दो सेकेंड, ठीक है, equal to C one, C one मतलब कंसंट्रेशन पहले की, ठीक है, तो zero point zero one upon zero point zero two, ठीक है, ब्रैकेट और वन माइनस एन। समझ में आई बेटा बात? ठीक है, तो क्या होगा, हम देखो ये तो ये कैंसिल हो जाएगा, एक आ जाएगा, तो देखो सॉल्व करते हैं, एक, एक इक्वल टू, एक इक्वल टू और ये आ जाएगा one upon two, one upon two की पावर वन माइनस एन। अच्छा एक बात बताओ, एक्स की पावर जीरो का आंसर कितना आएगा एक, कितनी की भी पावर जीरो हो बेटा? अच्छा एक बटा दो की पावर जीरो का आंसर कितना आएगा एक, तो हम एक की जगह पे एक बटा दो लिख सकते हैं जीरो पावर में, मतलब एक की जगह पे हम क्या लिखते हैं, ऐसे लिख सकते हैं बेटा वन अपॉन टू की पावर वन माइनस एन। जब आधार एक जैसे होते हैं तो हम घातों की तुलना कर सकते हैं, तो घातों की तुलना करने पर जब घातों की तुलना करते हैं तो one minus n, one minus n equal to zero आ जाएगा, तो minus n equal to minus one आ जाएगा, तो एन इक्वल टू वन कोटि की अभिक्रिया हो गई। समझ में आया बेटा क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन लेते हैं बेटा, अगला क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है, इसको नोट करो फटाफट आप लोग। तो अगला कोई क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन में क्या है कि पहले अभिक्रिया की जो सांद्रता है, अभिक्रिया की सांद्रता पहले लेते हैं 0.1 और ये दो सेकंड में कंप्लीट होते हैं, ठीक है। अर्धायु काल इतना आता है इसका, इसका अर्धायु काल आता है चार सेकंड आता है। अब पूछा है अभिक्रिया की कोटि बताओ, ठीक है। तो देखते हो कोटि कैसे ज्ञात करेंगे बेटा इसकी, तो देखेंगे T one upon T two equal to C one upon C two की पावर वन माइनस एन, ठीक है। तो टी वन टाइम कितना देखा है, दो बटे चार, ठीक है, दो बटे चार equal to concentration zero point zero one upon zero point zero two की पावर वन माइनस एन, ये कट जाएंगे तो आ जाएगा वन अपॉन टू की पावर वन इक्वल टू बेटा वन अपॉन टू आ गया ये, ठीक है, वन अपॉन टू की पावर वन माइनस एन। आधार एक जैसे हो गए, घातों की तुलना कर लो, one minus n equal to one minus n equal to one, तो minus one minus n equal to one minus one, ठीक है, जीरो हो जाएगा तो एन इक्वल टू कितना आ गया बेटा, जीरो आ गए, तो ये शून्य कोटि की अभिक्रिया होगी, ठीक है। ये कौन सी है, ये शून्य कोटि की अभिक्रिया है। क्लियर हो गया बेटा आपके लिए। मैं आपके लिए एक क्वेश्चन और कराता हूं, फिर एक क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क में दे दूंगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन समझ में आ रहा है बेटा आप लोगों के लिए, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, इसकी सांद्रता 0.01 रखी जाती है, तब इसका जो ये होता है दो सेकंड आता है अर्धायु काल, ठीक है। और फिर इतनी सांद्रता की जाती है, फिर इसका अर्ध आयु काल आठ सेकंड आता है, ठीक है। ये क्वेश्चन मैं अपनी तरफ से नहीं कर रहा हूँ, सारे क्वेश्चन आए हुए सवाल हैं ये, ठीक है बेटा। तो देखो अब हम क्या काम करते हैं, अब इसका हम अर्धायु काल ज्ञात करते हैं। तो अर्धायु काल नहीं यार, कोटि बतानी है, तो T one upon T two equal to C one upon C two की पावर वन माइनस एन, ठीक है। तो टी वन टाइम कितना है बेटा, जीरो पॉइंट वन, अच्छा अच्छा ये है टाइम दो है, दो बटे आठ upon zero point zero one upon zero point zero two की power one minus n, right. इसको काट लो बेटा, चार आ जाएगा, तो one upon four, one upon four equal to ये आ जाएगा वन अपॉन टू की पावर वन माइनस एन। तो वन अपॉन टू में चेंज कैसे करेंगे इसको हम, वन अपॉन टू की पावर टू कर लें, और यहाँ लिखते हैं वन अपॉन टू की पावर वन माइनस एन, ठीक है। अब घातों की तुलना कर लो बेटा, तो क्या आ जाएगा one minus n equal to two, n equal to कितना आ जाएगा, माइनस का n equal to two minus का वन, अर्थात हम कह सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पे हो जाएगा minus n equal to, minus n equal to बेटा माइनस का वन, ठीक है, माइनस का वन आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो ये देखो माइनस का, तो ये चीज़ इधर से जाएगी, माइनस का एन इक्वल टू वन आ जाएगा, देखो बेटा यहाँ से आ जाएगा वन और एन इक्वल टू माइनस का वन, ठीक है। तो ये ऋणात्मक प्रथम कोटि की अभिक्रिया है, मैंने कहा ऋणात्मक भी हो सकती है, तो ये ऋणात्मक प्रथम कोटि की अभिक्रिया है। क्लियर समझ में आ रहा है आप लोगों के लिए, ठीक है। एक क्वेश्चन और देख लो, अच्छा एक क्वेश्चन और देखो, हो गया समझ में आ गया ये लास्ट क्वेश्चन देख लो, फिर आप लोग बुक से क्वेश्चन कर लेना ढूंढ ढूंढ करके इस तरह के क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट के कल कराएंगे इस टाइप के क्वेश्चन देख लो। देखो बेटा ये लिखते हैं आठ, इसका अर्ध आयु काल आठ है और फिर दो सेकंड हो जाता है, ठीक है। तो पूछ रहा है कि इसकी कोटि बताओ अभिक्रिया की, तो बेटा देखो यहाँ हो जाएगा T one upon T two equal to C one upon C two की पावर वन माइनस एन। देखो आठ बटे दो हो जाएगा, आठ बटे दो इक्वल टू सी वन की पावर कितनी, सी वन कितना है बेटा zero point one upon zero point zero two की पावर वन माइनस एन, ठीक है। करो सॉल्व उसको, तो कट जाएगा, दो चौक आ जाएगा बेटा, तो आ जाएगा चार, चार बटे चार बटा एक, चार बटा एक equal to one upon two की पावर वन माइनस एन। बड़ा अजीब गरीब सवाल बन गया यार ये तो, हम्म गड़बड़ तो नहीं कर दी मैंने कहीं, ठीक है बेटा। तो ये इस तरीके से होगा, देखते हैं करके उसको, चार आ जाएगा तो वन अपॉइंट टू की पावर वन माइनस एन, ठीक है, हाँ हो जाएगा, ठीक है। देखो दो की पावर टू अपॉन वन की power two equal to one upon two की पावर वन माइनस एन, ठीक है। अच्छे को मैंने करा दिया, <laughs> मैंने करा था तुमको बहुत मुश्किल से होता ही है। इसको क्या काम करेंगे बेटा, इसको पलटेंगे, जब इसको पलटेंगे तो नेगेटिव की पावर बन जाती है, तो वन अपॉन टू की पावर माइनस का two equal to one upon two की पावर वन माइनस एन। अब घातों की तुलना कर लो, तो one minus n equal to minus का टू, ठीक है, या हम लिख सकते हैं माइनस का एन इक्वल टू माइनस का टू माइनस का वन, ठीक है बेटा। तो क्या हो जाएगा, माइनस के थ्री हो जाएंगे, मतलब minus n equal to minus का थ्री, अर्थात हम कह सकते हैं एन इक्वल टू थ्री। तो ये अभिक्रिया तृतीय कोटि की है। तो इस तरीके से सवाल बेटा आप ढूंढ ढूंढ के बुक से कर लेना, और जो नेक्स्ट स्टेप के सवाल हैं कल कराएंगे आपके लिए, ठीक है। वीडियो अच्छी कर दीजिए लाइक, प्यार सा कमेंट। तो मिलते हैं बेटा नेक्स्ट वीडियो में, तो नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय बेटा।